नमस्कार दोस्तों, पिछले दो दिन से आप सुन रहे होंगे कि France के प्रेसिडेंट emmanuel macron के द्वारा माफी मांगी गई है Rwandan Genocide को लेकर, लेकिन क्या उन्होंने एक्चुअल में अपॉलॉजी मांगा था? एग्जैक्टली अगर आप उनके वर्ड्स देखोगे तो बेसिकली उन्होंने इसको रिकॉग्नाइज किया है, पूरे तौर पर अपॉलॉजी तो नहीं मांगी है, लेकिन स्टिल आप कह सकते हो एक बहुत ही बड़ी बात है। यहां पर आप देख पाएंगे Macron ask Rwanda to forgive France over 1994 genocide role. तो एग्जैक्टली ये था क्या, उन्होंने अपने शब्दों में क्या बोला है, जो वहां से प्रतिक्रिया है वो क्या आई है, और ये genocide एग्जैक्टली क्या था, इन सब के बारे में हम जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सभी जानकारी आपको हमारे ऐप में मिल जाएगी। जो डिस्क्रिप्शन है वहां से आप इस लिंक के ऊपर से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली हुआ क्या है सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। तो France के जो प्रेसिडेंट हैं वो Rwanda गए हुए थे, वहां के विजिट पर गए हुए थे, और वहां पर उन्होंने एक्नॉलेज किया कि जो France का रोल है इसको लेकर हम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार हैं, मतलब रिकॉग्नाइज करने के लिए तैयार हैं 1994 में जो भी ये genocide हुआ था। लेकिन उन्होंने क्लियर जो पब्लिक अपॉलॉजी है वो नहीं मांगी थी, क्योंकि अगर आप उनके वर्ड्स यहां पर देखो, शब्द देखो, तो उन्होंने कहा कि France हैज अ रोल, तो वो रिकॉग्नाइज कर रहे हैं कि जो भी Rwanda में हुआ था 1994 में उसके लिए पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लेने के लिए तैयार हैं। France has a duty to face history, क्योंकि अभी तक अगर आप देखोगे तो काफी लंबे समय से जो France है वो इससे दूर भागना चाह रहा था, वो उसको रिकॉग्नाइज नहीं करना चाह रहा था। लेकिन उन्होंने कहा कि समय आ गया है कि जो इतिहास है उसको हम फेस करें और जो भी सफरिंग्स झेलना पड़ा है Rwanda के लोगों को उसको हम यहां पर रिकॉग्नाइज करते हैं। और उन्होंने ये जो पूरा स्पीच है, याद रखिएगा, kigali में दिया था। kigali में मेमोरियल है। मैं आपको सबसे पहले तो मैप दिखा देता हूं। यहां पर ये africa का मैप है और इसका जो यहां पर आप देखोगे छोटा सा टाइनी कंट्री है एकदम Rwanda, नीचे आपको बुरुंडी दिख रहा होगा। इसकी अगर आप एग्जैक्ट ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज देखें तो लेफ्ट साइड में कॉन्गो है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ऊपर युगांडा है, राइट साइड में तंजानिया है और नीचे बुरुंडी है, ये भी छोटा सा देश है। तो ये जो Rwanda है इसकी कैपिटल kigali, वहां पर एक मेमोरियल है genocide से रिलेटेड, वहां पर वो अपनी स्पीच दे रहे थे। और वहां पर फाइनली उन्होंने कहा कि standing here today with humility and respect by your side I have come to recognise our responsibility. तो जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी हम उसको यहां पर रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। लेकिन यहां पर आपको यह भी समझना है कि वो डायरेक्टली ऐसे अपॉलॉजी, माफ कर दो मुझे, ऐसा नहीं बोल सकते थे, क्योंकि France के अंदर भी कुछ डोमेस्टिक कारण होते हैं। जैसे कि वहां पर अब बहुत ही जल्द एक साल के अंदर चुनाव होने वाला है प्रेसिडेंट का, तो वहां के लोग जो वोटर्स हैं कहीं नाराज ना हो जाएं, क्योंकि वो लोग थोड़ा कंजर्वेटिव हैं। तो इन सब चीजों को देखते हुए फाइनली उन्होंने रिकॉग्नाइज तो कर दिया, लेकिन जो अपॉलॉजी वाला शब्द है उस वो उतना नहीं किया। लेकिन अगर हम Rwanda के अंदर देखें, वहां के जो प्रेसिडेंट हैं पॉल कागमे, अब ये पर्सन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि 1994 में जो ये genocide हुआ था उसके बाद से लगातार ये प्रेसिडेंट बने हुए हैं Rwanda के, और ये लंबे समय तक क्रिटिक रहे हैं France के, वो डिसलाइक करते हैं France को। लेकिन ये जो शब्द बोले गए यहां पर emmanuel macron के द्वारा, इसको लेकर उन्होंने कहा कि it is more valuable than an apology. तो वो भी कहना था उनका कि अपॉलॉजी नहीं मांगा, लेकिन स्टिल ये हमारे लिए उससे ज्यादा बढ़कर है, क्योंकि इट रिक्वायर्स ट्रेमेंडस करेज, इसके लिए करेज चाहिए जो भी उन्होंने बोला है।
और इन सब चीजों को देखते हुए फाइनली ऐसा लग रहा है कि शायद दोनों देश के बीच में जो रिलेशंस हैं वो यहां पर थोड़े से बेहतर हो सकते हैं। अब आप दोनों देश के रिलेशंस को देखेंगे तो इसका मतलब ये नहीं है कि यहां पर जो France है वो वो एक तरह से अब Rwanda को रूल करता था पहले, क्योंकि ये आप पहले आप देख सकते हो यहां पर ये जो मैप दिखा रहा है ये उस समय जब कॉलोनियल पावर्स स्पेशली जो यूरोप के कई सारे छोटे-छोटे देश जो हैं वो पूरे africa को आप देखो तो एक तरह से कॉलोनाइज कर लिया था उन्होंने। स्पेशली आप ऊपर देखो France जो है वो ऊपर के साइड था, नॉर्दर्न साइड था, नॉर्थ वेस्टर्न वाला पूरा पार्ट। उसके बाद जो ब्रिटिशर्स हैं वो आपको ईस्टर्न पार्ट में देखने को मिलेंगे। यहां पर जो जर्मनी है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। दो चार ऐसे देश हैं जहां पर जर्मनी रूल किया करता था, कॉलोनाइज कर लिया था। कल ही मैंने वीडियो बनाया था जहां पर जर्मनी ने नमीबिया में जो genocide हुआ था उसको लेकर माफी मांगी थी। यहां पर नमीबिया है आपका, ठीक है। लेकिन Rwanda में भी पहले जर्मनी हुआ करता था, ध्यान रखिएगा। ये जो आप देख रहे हो ना यहां पर Rwanda में पहले जर्मनी था, फिर बेल्जियम के हाथों में यह आ गया था और फाइनली जाकर 1962 में Rwanda को आजादी मिली। और तब से लेकर अगर आप देखोगे तो वहां पर जो रूल कर रहे थे लोग वो मेजॉरिटी कम्युनिटी से हुतू जो हैं ये रूल कर रहे थे। अब ये Rwandan Genocide क्या था वो मैं आपको यहां पर बता देता हूं। ये सबसे पहले तो याद रखिएगा अप्रैल से जुलाई के बीच में करीब 100 दिन तक चला था, ऐसा बताया जा रहा है 1994 में। और ये genocide हो गया, कुछ भी हो गया ना, आप हमेशा देखना ये मेजॉरिटी और माइनॉरिटी के बीच में कभी भी आप हमारे देश में देखो कहीं पर भी जहां पर आपको मेजॉरिटी और माइनॉरिटी दिखेंगे इस तरह की कोई भी, और ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ रिलीजन आता है। अगर हम ऐसा सोचते हैं कि अगर एक ही रिलीजन हो तो वहां पर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, वहां पर भी होगा। रिलीजन के अंदर मेजॉरिटी माइनॉरिटी हो जाएंगे, कास्ट के अंदर भी हो जाते हैं। तो सेम वहां पर अगर आप देखो तो जो हुतू कम्युनिटी थी ये आपकी मेजॉरिटी में थी और तुत्सी ये कम्युनिटी आपकी माइनॉरिटी में थी। अब ये दोनों कम्युनिटीज में जो मेन प्रॉब्लम थी, जो genocide हुआ था, उसको थोड़ा सा यूं समझिए। पहले जब बेल्जियम रूल किया करता था, मैंने आपको बताया यहां पर बेल्जियम रूल किया करता था 1962 तक, तब तक क्या होता था कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, तुत्सी माइनॉरिटी कम्युनिटी है, उनके साथ मिलकर रूल किया करते थे। लेकिन आगे चलकर ऑब्वियस सी बात है जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है हुतू, उसको पसंद नहीं आएगा। तो 1950s में अगर आप देखोगे तो काफी ज्यादा हिंसा होने लग गई थी। फिर यहां पर जब बेल्जियम छोड़कर गया 1962 में, तो इन्होंने यहां पर जो पावर है वो तुत्सी को नहीं देकर ये हुतूस को दे दिया था। तो अब जाहिर सी बात है तुत्सी के पास से पावर चली गई, तो तुत्सी जो लोग हैं वो लोग यहां पर आर्म्ड इंसर्जेंसीज वगैरह करने लगे, हिंसा वगैरह जैसी चीजें बढ़ने लगी। फाइनली जाकर 1994 में जो है यहां पर जो हुतू कम्युनिटी है, जो मेजॉरिटी है, उन्होंने डिसाइड किया कि हम यहां पर जो तुत्सी एथनिक ग्रुप हैं उनको खत्म कर देंगे एक तरह से। यहां पर उनके ऊपर काफी ज्यादा अत्याचार किया गया, आप कह सकते हो 100 दिन तक ये चला और 8 लाख लोगों की मृत्यु हुई थी। जस्ट इमेजिन 8 लाख लोग, मतलब कि उस समय जो Rwanda की पॉपुलेशन थी उसका 20% पॉपुलेशन एक तरह से खत्म हो गया था इस पूरे genocide के बीच में।
और ये जो मेजॉरिटी कम्युनिटी थी हुतू, उन्होंने यहाँ पर Rwanda रेडियो के माध्यम से प्रोपेगेंडा स्प्रेड किया। यहाँ पर हिंसा को भड़का, भड़काने की कोशिश की जा रही थी रेडियो के माध्यम से, और एक तरह से एनकरेज किया जा रहा था कि आप तुत्सी कम्युनिटी के लोगों के ऊपर अत्याचार करो। और इसकी वजह से अब आप देखो 5 लाख महिलाओं के ऊपर, बच्चों के ऊपर रेप किया गया, सेक्सुअली म्यूटिलेट किया गया, मर्डर किया गया, 5 लाख महिलाएं और बच्चे इसके अंदर। और यहां पर 20 लाख ऐसे लोग थे जो कि देश को छोड़कर चले गए थे, वो दूसरी जगह चले गए। कॉन्फ्लिक्ट एंड तब हुआ जब यहां पर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है तुत्सी लेड, इन्होंने एक फॉर्म किया था, एक ग्रुप फॉर्म किया था, इसका नाम है रवांडन पैट्रियोटिक फ्रंट आरपीएफ। और ये जो आरपीएफ है इसी के लीडर हैं जो प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है ना पॉल कागमे, वो इसी के प्रेसिडेंट है। तो 1994 से फाइनली जो है वो ये पावर में आ जाती है आरपीएफ और इनके द्वारा रूल किया जा रहा है। और अभी तक अगर आप देखोगे तो क्रेडिट भी दिया गया है इनको कि इन्होंने देश के अंदर जो स्टेबिलिटी है, डेवलपमेंट है, उसको लाने की कोशिश की है। लेकिन साथ ही साथ आरोप भी लगाया गया है कि जितने भी उनके पॉलिटिकल अपोनेंट्स हैं वो डर कर रहते हैं, एक सही एनवायरनमेंट वो प्रोवाइड नहीं करते हैं अपने पॉलिटिकल अपोनेंट के लिए। लेकिन उनको क्रेडिट दिया जाता है स्टेबिलिटी और डेवलपमेंट के लिए भी। लेकिन क्वेश्चन आपके मन में यह आएगा फिर रोल, France का रोल क्या था? देखिए France ने कभी भी वहां पर पूरी तरह से रूल नहीं किया, लेकिन उनका इन्फ्लुएंस बढ़ गया था उसके अंदर। तो बेसिकली यहां पर यह बताया जा रहा है कि इस genocide के अंदर जो वेस्टर्न पावर है, जिसमें इनफैक्ट यूनाइटेड स्टेट्स भी शामिल है और खासकर France, उन्होंने यहां पर कोई भी एक्शन नहीं लिया। देखो अगर आपका इन्फ्लुएंस रहता है किसी भी देश के अंदर तो आपकी भी वहां पर जिम्मेदारी बन जाती है। तो France को जिस तरह का एक्शन लेना चाहिए था, रोकना चाहिए था, ये जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है हुतू, उनको रोकना चाहिए था, वो यहां पर नहीं रुके। इल्जाम उनके ऊपर यह लगता है कि हुतू कम्युनिटी कम्युनिटीज के साथ मिले हुए थे ये लोग और एक प्रकार से अलाई का काम कर रहे थे, क्योंकि वो उस समय पावर में थी, हुतू लेड जो गवर्नमेंट है वो चल रही थी, तो इनका पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे थे। और उस समय की जो सोशलिस्ट प्रेसिडेंट थे France के, फ्रैंकोइस मिटरेंड, ठीक है, उनके द्वारा ये रूल किया जा रहा था और वो पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे थे। फाइनली जून 1994 में यहां पर क्या होता है, जब इतने सारे लोग मार दिए जाते हैं तब जाकर जो France है वो अपनी फोर्स को डिप्लॉय करता है, मिलिट्री फोर्स को, और इस ऑपरेशन को बोला जाता है ऑपरेशन टर्किस। तो ये आपको ध्यान रखना है, ऑपरेशन टर्किस ये एग्जैक्टली क्या था, ये इस चीज से रिलेटेड था जिसमें कुछ लोगों को बचाया जाता है, लेकिन जैसा मैंने बताया तब तक तो सब कुछ खत्म ही हो गया था, 8 लाख लोग मारे जा चुके थे। तो आगे चलकर आपको ये करना है तो उसका कोई फायदा होता नहीं है सच। और इसीलिए उस समय से 1994 से ही जो पॉल कागमे हैं वो France के बहुत ज्यादा अगेंस्ट हो गए थे। मतलब उन्होंने इनफैक्ट ये वाला जो मिशन है उसको भी अपोज किया था, ये जो फोर्सेस वगैरह डिप्लॉय किया गया था 1994 में। तो ये पूरा मामला है दोस्तों genocide का। कॉन्फ्लिक्ट के बाद क्या हुआ, देखिए कॉन्फ्लिक्ट के बाद यहां पर जो रिलेशंस हैं दोनों देश के बीच में बहुत ही ज्यादा नीचे चले गए थे। यहां पर सिर्फ Rwanda ही नहीं, बाकी के जितने देश थे africa के, उनको भी गुस्सा आ रहा था कि France ने यहां पर किसी भी प्रकार से नहीं रोका और इसकी वजह से इतने लोगों की मृत्यु हुई। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि जो ऑफिशियल लैंग्वेज है आप देखोगे वो फ्रांसी है, मतलब France ही उस समय था आपका Rwanda के अंदर, क्योंकि जो बेल्जियम रूल कर रहा था ना बेल्जियम में भी अगर आप देखो कि उनकी भी ऑफिशियल लैंग्वेज आपको जैसे डच हो गया, France हो, हो गया, सॉरी फ्रेंच हो गया, तो इस तरह की ऑफिशियल लैंग्वेज आपको देखने को मिले। जर्मन भी उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। तो France बड़ी मात्रा में आपका बोला जाता है क्योंकि इन्फ्लुएंस की वजह से, और इसकी वजह से जो कागमे हैं वो बाकी देशों के पास चले गए, यूएस, चाइना, मिडिल ईस्ट, और उन्होंने France को पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया। एक ऐसा समय आ गया था कि पूरी जो रिलेशन है दोनों देश के बीच में यहां पर खत्म हो गई थी। और 2009 में मैं आपको बताऊं, फाइनली जाकर जो Rwanda है वो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस को ज्वाइन कर लिया। अब आपको याद होगा कि कॉमनवेल्थ के अंदर वही देश होते हैं जहां पर ब्रिटेन ने शासन किया था, और इसीलिए कॉमनवेल्थ गेम्स वगैरह भी होता है, राइट, जिसमें भारत भी है। तो यहां पर Rwanda जो है वो, वो कभी भी ब्रिटिशर्स के द्वारा रूल नहीं किया गया, लेकिन जानबूझकर France को दिखाने के लिए वो यहां पर कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर शामिल हो गया था। और एक और यहां पर इंटरेस्टिंग चीज यह है कि जब Macron ने माफी मांगी जस्ट दो दिन पहले, तो यहां पर जो कागमे हैं उन्होंने फ्रेंच में रिप्लाई नहीं दिया, उन्होंने स्टिल इंग्लिश में रिप्लाई दिया था। तो ये अभी भी थोड़ा बहुत आपको देखने को मिलेगा। 2010 में भी मैं आपको बता दूं, जो निकोलस सरकोजी हैं France के प्रेसिडेंट, वो पहले हेड ऑफ स्टेट बने थे जब वो Rwanda यहां पर genocide के बाद गए थे। और रिलेशंस जो है वो एक तरह से हमेशा से डिटोरिएट होता रहा है, लेकिन अब कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि चीजें शायद ठीक हो सकती हैं। लेकिन यहां पर क्वेश्चन एक और आता है कि अचानक से ऐसा क्या हो गया था, Macron ने आखिरकार ऐसा क्यों बोला, इसको रिकॉग्नाइज क्यों किया, कुछ कारण भी होंगे। देखिए, वो एक तरह से अपने आप को न्यू जनरेशन ऑफ पॉलिटिशियंस दिखाना चाह रहे हैं, और इसी को देखते हुए यहां पर उन्होंने चीजों को किया। 2017 में भी अगर आप देखोगे तो उन्होंने अपने इलेक्शन कैंपेन में कहा था कि जो अल्जीरिया के अंदर हुआ था, France का जो रोल था अल्जीरिया के अंदर, it was crime against humanity. और साथ में उन्होंने यह भी बोला था कि he admits that French soldiers tortured the Algerian lawyer, और जो फ्रीडम फाइटर थे 1957 में उनको टॉर्चर किया और उनके ऊपर सुसाइड का आरोप लगा दिया। वो France के द्वारा मारे गए लेकिन सुसाइड का आरोप लगा दिया। तो France बेसिकली इस तरह की चीजों को अब रिकॉग्नाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। मार्च अप्रैल के महीने में मैं बता दूं आपको, दो रिपोर्ट यहां पर सामने आई थी, एक इस पूरे Rwanda के genocide को लेकर, और इस रिपोर्ट के अंदर भी बोला गया था कि France का रोल पूरी तरह से यहां पर दिखता है। तो Macron सरकार ने यहां पर इसको, इस रिपोर्ट को एक्सेप्ट भी कर लिया, जो भी फाइंडिंग्स थी इस रिपोर्ट के अंदर, और पिछले वीक जो कागमे हैं वो विजिट भी किए थे France के अंदर। तो लेट्स सी कि अब चीजें कैसे होती हैं। बट ये पूरा मामला था दोस्तों जहां पर emmanuel macron ने फॉरगिवनेस, मतलब कि एक तरह से रिकॉग्नाइज किया है चीजों को, पूरी तरह से अपॉलॉजी नहीं, लेकिन स्टिल एक बड़ी बात है। यहां पर जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं, which is East African landlocked country is known as land of thousand hills? तो क्या आप मुझे बता सकते हो इन चार देशों में किसको कहा जाता है लैंड ऑफ थाउजेंड हिल्स? क्योंकि बहुत सारे हिल्स हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है वो देश। और इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आप मुझे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पर आ सकते हैं, और अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहते हैं, कोई भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको जानकारी मिल जाएगी। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.